मैं तो आज इसलिए सुरक्षे थूँ क्योंकि मेरे पास बुलेट प्रूफ दारी थी ये गुंडा राज जो हमने देखना को मिला है इसको नस्तो नाबूत करना है पंगाल की सियासी बिसाग में जीते जागते इंसान मोहरे बन गए हैं लेकिन शत्रंज के शेह और मात वाले जितनी शराफर सियासी जंग से कोसों दूर है यह मोहरे पल भर में लाश बन जाते हैं पर्दमान में बीजेपी के जंडे में लिप्टी ये लाश पार्टी के कारिकरता की है परिवार और बीजेपी कारोफ है कि ये हत्या टीमसी ने करवाई है बश्ची में बंगाल में लायन ओडर के दिखाई नहीं देता है गुंडे सरयाम भारती यंता पेटी यसी बड़ी पार्टी के रस्टे देख के ऊपर पथराओ करते हैं पुलिस देखते रहती है बंगाल अपनी पहचान खो रहा है टीमसी की गुंडागिर्दी के करण टीमसी की हिंसा के राजनिती के करण यह पुरा जूड है वो जो मर गया वो तलाब में डूटके मरा इसमें तिलमूल का कोई लेना देना नहीं है वहाँ पर जो तिलमूल का देवाल था पहले से वो दियाल पर उन्होंने अपना पार्टी का सिंबल लिख दिया जिस परदमान में यह हत्या हुई वही पर बीजेपी और टीमसी की खुली भिड़न भी कैमरे में कैद हुई शेहर के दिवारों पर अपने अपने जुनावचीन बनानी की होड में दोनों तरफ के कारकरता भिड़ पड़े बीजेपी के कमल निशान पर कई जगों पर सियाही पुटी भी आरूप है कि ये कारगुजारी भी टीमसी की है लेकिन पुलिस कुछ सुनने को तयार नहीं ये तस्वीरें बंगाल के लिए नई नहीं है करीब करीब हर जिले में ऐसी भ्यंत हो रही है और खून भी बहरा है शायद दोनों तरफ के कारकरताओं को इसकी आदत भी पढ़ चुकी हो लेकिन बात तब बड़ी हो गई जब हाली में बीजेपी अथेक्ष जेपी नड़ा भी बंगाल के सियासत के इस खूनी जंग से रूबर हुए बुलेट प्रूफ कार के चलते नड़ा तो इस हमले में बाल बाल बच गए थे लेकिन कैलाश विजेवर्गिये को टीमसी के पत्थर जेलने पड़ गए ये उसी हमले का नतीजा है कि विजेवर्गिये को भी अब जेट प्लस रुक्षा दे दी गई है जिसके तहर उनके काफिल में भी अब पुलेट पुरूफ कार शामिल हो गई है निर्धारीत कारक्राम होने के बाद भी पुलिस को व्योस्ता करना चाहिए पुलिस ने बिल्कुल व्योस्ता नहीं की और मैं समझता हूँ कि बंगाल अपनी पहचान को रहा है टीमसी की गुंडा गिर्दी के करण टीमसी की हिंसा की राजनिती के करण और इसलिए जनता को विचार करना है जनता इस पर प्रमान पत्र देगी आने अले विधान सबस्वा चुनाओं में कि टीमसी की सरकार किस प्रकारियां पर लोग भी शुरुक्षा कर पारेगी बीजेपी फले ही अपने कारकरताओं की जान को टीमसी से खत्रा बताती हो लेकिन टीमसी हर आरोप पर हर बार पलटवार बीजेपी पर ही ठोप देती है चुनाओं से पहले सहनुभूती पटोरनी के लिए आशंकाओं और डर की सियासर और भी तेज हो गई है चुनावी हिंसा की रफ्तार बता रही है कि चुनावाते आते हालात और भी संगीन हो सकते है सत्ता और वोट की ये महाभारत बेहत भीशन है बीजेपी और टीमसी दोनों ये बात बहुत अच्छे से समझ रही है पाशिमंगाल की राजनीती में राजनीती खिंसा कोई नई बात नहीं है खुन खराबा कई वर्षों से होता रहा है लेकिन बीजेपी अब खुबी जानती है कि बार बार हो रही हत्याओं का असर राजनीती के साथ साथ चुनावी मैदान में भी होगा जितने कारेकरताओं की मौत हो रही है उनका हिसाब भी रखा जा रहा है और हिसाब लेने का प्रयाज भी किया जा रहा है पार्टियां ये जानती है कि अगर सरकार लगातार इसी तरह विफल रही तो उसका जवाब जनता जरूर देगी कैमरा पसंत आपस बहरी के साथ मनोग्या लोईवाल कोल काता आज तक